दोस्तों, जय हिंद। प्रिपरेशन ऑफ Judiciary चैनल पे आपका स्वागत है। भारतीय संविधान के सीरीज के अंतर्गत इसमें आपको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 तथा 226 के तहत अंतर बताया जाएगा। आपको पता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत मूल अधिकार के संरक्षण के लिए उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट द्वारा रिट जारी किया जाता है। वह अनुच्छेद 226 के तहत उच्चतम न्यायालय हाई कोर्ट द्वारा यानी उच्च न्यायालय द्वारा मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकार के लिए भी रिट जारी किए जाते हैं। तो इसमें आपको अनुच्छेद 32 तथा 226 के तहत प्रमुख 10 अंतर बताया गया है, तो इसे शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 तथा 226 में अंतर। पहला अंतर यह है कि अनुच्छेद 32 भारतीय संविधान के भाग 3 में है, जो कि मूल अधिकार है, जबकि अनुच्छेद 226 भारतीय संविधान के भाग 6 में और अध्याय 5 में है, जो कि संवैधानिक अधिकार है। यानी अनुच्छेद 32 जो आता है वो मूल अधिकार के अंतर्गत आता है, जबकि अनुच्छेद 226 के तहत जो हाई कोर्ट रिट जारी करता है वो अधिकार संवैधानिक अधिकार आता है। ओके, चलिए नेक्स्ट अंतर देखते हैं। अनुच्छेद 32 के तहत रिट जारी करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय की है, यानी अनुच्छेद 32 के तहत रिट जारी केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय ही कर सकता है, जबकि अनुच्छेद 226 के तहत रिट जारी करने की शक्ति उच्च न्यायालय की है, यानी अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय रिट जारी करता है, न कि सुप्रीम कोर्ट। ओके, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अनुच्छेद 32 का प्रयोग केवल मूल अधिकार के परिवर्तन के लिए रिट जारी किया जाता है, परंतु अनुच्छेद 226 में मूल अधिकार तथा अन्य उद्देश्य के लिए भी रिट जारी किया जा सकता है। ओके, यानी अनुच्छेद 32 के प्रयोग केवल मूल अधिकार के परिवर्तन के लिए होता है, जबकि अनुच्छेद 226 में मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकार के लिए भी रिट जारी किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय का विषय सीमित है, यानी अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय का विषय सीमित है, सीमित विषय पर वह रिट जारी कर सकता है, जबकि वह अनुच्छेद केवल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट का अधिकार सीमित है, न कि सभी अनुच्छेद के तहत। ओके, जबकि अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय का विषय व्यापक है, यानी अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय रिट अधिक विषयों पर जारी कर सकता है, केवल मूल अधिकार पर नहीं, जबकि अनुच्छेद 32 में उच्चतम न्यायालय केवल मूल अधिकार के विषय पर ही रिट जारी कर सकता है, जबकि 226 में उच्च न्यायालय मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकार के लिए भी जारी कर सकता है, फिर अन्य उद्देश्य के लिए भी जारी कर सकता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के रिट जारी करने का क्षेत्र संपूर्ण भारत में है, यानी अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट संपूर्ण भारत के लिए रिट जारी कर सकता है। वहीं अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय का क्षेत्र साधारणतः उसी राज्य में होता है, यानी अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय जो रिट जारी करता है साधारणतः उसी राज्य में होता है जिस राज्य में वो हाई कोर्ट निश्चित होता है, लेकिन कुछ अपवाद दशा में अन्य जगह के लिए भी वह प्रभावी हो सकता है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस क्या है? संविधान का आधारभूत ढांचा यानी बेसिक स्ट्रक्चर अनुच्छेद बत्तीस को घोषित किया गया, लेकिन अनुच्छेद 226 संविधान का आधारभूत ढांचा नहीं है। ओके, एंड नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय बाध्य है। अनुच्छेद बत्तीस के तहत रिट जारी करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय यानी उच्चतम न्यायालय बाध्य है, जबकि अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय बाध्य नहीं है। हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत बाध्य नहीं है रिट जारी करने के लिए, लेकिन उच्चतम न्यायालय बाध्य है अनुच्छेद बत्तीस के तहत। ओके, नेक्स्ट देखते हैं आठवां क्या अंतर है। डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी द्वारा अनुच्छेद बत्तीस को संविधान का आत्मा कहा गया है, जबकि अनुच्छेद 226 को लेकर ऐसी कोई बात नहीं कही गई। यानी अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी ने वो उन्हें अनुच्छेद बत्तीस को क्या कहा है? संविधान के आत्मा कहा है, लेकिन अनुच्छेद 226 को लेकर किन्हीं के द्वारा ऐसा कोई बात नहीं कहा गया। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं नौवां अंतर। सरकारी व्यक्ति के विरुद्ध बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी करना है तो अनुच्छेद बत्तीस तथा 226 के तहत सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय जाया जा सकता है, जबकि यदि प्राइवेट व्यक्ति के विरुद्ध बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी करना है तो प्रथम अवसर पर हाई कोर्ट ही जाना होता है, उसके बाद ही सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है। यानी कहने का तात्पर्य यह है, अगर कोई सरकारी व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को बंदी बना लिया है अवैध रूप से, अविधिक रूप से, तो उसके खिलाफ यदि क्या करना हो, रिट जारी करना हो, उसके खिलाफ यदि रिट जारी करना हो तो उस अवसर पर क्या हो सकता है उसमें, या तो हमें इच्छा है उच्च न्यायालय में जाकर रिट जारी करने के, या फिर हमें इच्छा है नहीं हम सर्वोच्चतम न्यायालय में डायरेक्ट चले जाते हैं रिट दाखिल करना दाखिल करना, तो इस अवसर पर हम या तो उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय दोनों जगह जा सकते हैं। परंतु यदि प्राइवेट व्यक्ति द्वारा किसी व्यक्ति को बंदी बनाया गया है तो उस अवसर पर क्या करना होगा, उस अवसर पर प्रथमतः यानी केवल और केवल प्रथम बार कहाँ जाया जा सकता है, प्रथम बार हाई कोर्ट जाया जा सकता है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट, ना कि डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं दसवां अंतर क्या बताया जा रहा है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस का प्रयोग उच्चतम न्यायालय द्वारा केवल मूल अधिकार के संरक्षण के लिए रिट जारी किया जाता है, सही है, परंतु उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकार के लिए भी रिट जारी कर सकता है, सही। अनुच्छेद बत्तीस के तहत जो रिट जारी होता है, जो सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है, यह किसके लिए जारी किया जाता है, तो मूल अधिकार के संरक्षण के लिए। जबकि अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट क्या करता है, मूल अधिकार के साथ साथ अन्य अधिकार या फिर अन्य उद्देश्य के लिए भी रिट जारी कर सकता है। Thank you, अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।